दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बेहतरीन और ताज़ा तरीन अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। एक के बाद एक बड़ी अपडेट आप सभी के सामने निकल कर आ रही है। इसके अलावा अगर बात की सुपर टीईटी के पदों की संख्या को लेकर बात करने वाले हैं, जिसको देखकर कहीं ना कहीं यहाँ से होश उड़ जाएंगे। और साथ ही हम बात करेंगे TGT PGT एग्जाम को लेकर और यूपी लेखपाल, इसके अलावा UPSSSC PGT परिणाम के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें। चलिए शुरुआत करते हैं पहली अपडेट के बारे में। आज सुबह से अभ्यर्थी या फिर बीएड और बीटीसी करने वाले छात्रों के लिए कई अच्छी और अपडेट निकलकर सामने आ रही हैं, क्योंकि पिछले चार सालों से नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का इंतजार किया जा रहा था। ऐसे में सरकार के माध्यम से समय समय पर कई बार ऐसी घोषणाएं भी देखने के लिए मिली, चाहे वो ट्विटर के माध्यम से की गई हो। पिछली बार शिक्षा मंत्री ने सत्रह हज़ार शिक्षक भर्ती का ऐलान किया, चुनाव के समय पर वो भर्ती आ भी जाती, लेकिन 6,800 के चलते भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हुआ। लेकिन एक बार फिर से बड़ी अपडेट सामने निकल कर आई है नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के बारे में, जिसको लेकर मैं आपको दिखा दूं, क्योंकि सरकार के माध्यम से हर बार कहा जाता था कि बेसिक शिक्षा विभाग के अंदर जितने भी पद खाली हैं उसका डाटा दिया जाए, डाटा के बाद में हम भर्ती का विज्ञापन जारी करेंगे। लेकिन चार साल में 400 बार डाटा तो मांगा गया, लेकिन सरकार ने कभी सार्वजनिक नहीं किया। ऐसा आपको पहली बार देखने के लिए मिल रहा है, जहां पे पोस्ट वाइज VACANCY आप सभी के सामने बताई जा रही है और एक जिले से नहीं, दो जिले से नहीं, अलग अलग जिलों के माध्यम से देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी बस्ती के माध्यम से नोटिफिकेशन जारी करते हुए जानकारी दी जाती है, जिसमें लिखा हुआ है कि परिषदीय प्राथमिक उच्च प्राथमिक विद्यालय मार्च 2023 तक रिक्त प्रधान अध्यापक सहायक अध्यापकों के सम्मिलित करते हुए स्वीकृत और कार्य करने वाले पदों की जानकारी आप सभी के सामने दे दी गई है। तो यहाँ पे आप सभी के सामने पूरा का पूरा डाटा देखने के लिए मिल जाता है। जनपद का नाम लिखा हुआ है बस्ती, यहाँ पदनाम, स्वीकृत पद, कार्य करने वाली की संख्या, इसके अलावा मार्च 2023 तक जो सेवानिवृत्त होने वाले हैं और कुल पदों का डाटा जो खाली है। तो चलिए यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा डाटा के बारे में। प्रधानाध्यापक प्राथमिक की अगर बात की जाए तो नौ सौ छियासी पद खाली हैं। इसके अलावा प्रधानाध्यापक उच्च प्राथमिक की अगर बात की जाए तो एक सौ पच्चीस पद खाली हैं। सहायक अध्यापक प्राथमिक की बात की जाए तो दो हज़ार पाँच सौ सोलह पद खाली हैं और सहायक अध्यापक उच्च प्राथमिक विद्यालयों के अंदर पाँच सौ छियालीस पद खाली हैं। और ये उनके मुंह पे तमाचा है जो इस बात को कहते हैं कि प्रदेश के अंदर कोई पद खाली नहीं है, बिल्कुल भी पद भर चुके हैं और एक एक पद यहाँ पे पूरे तरीके से भरा हुआ है। या फिर कई बार समाचार पत्रों में ऐसी भी जानकारी दे दी जाती है कि हमारे पास सरप्लस शिक्षक हैं, तो उनको बिठाकर इन चीज़ों को समझाने की आवश्यकता है। हर एक जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के माध्यम से रिक्त पदों का डाटा दिया जा रहा है। पोस्ट वाइज VACANCY भी आप सभी के सामने है, कितनी बड़ी संख्या के अंदर एक ही जिले के अंदर पद खाली है। अगर आप सहायक अध्यापक प्रधान अध्यापक के पदों को जोड़ दें तो आप यहाँ पर पहुंचेंगे कि एक जनपद के अंदर लगभग लगभग चार या पाँच हजार के समथिंग पद खाली हैं। और ये सिर्फ एक जनपद की बात की जा रही है, उत्तर प्रदेश में लगभग पिचहत्तर जनपद आप सभी के लिए हैं। और ये चौथा नोटिफिकेशन आपको देखने के लिए मिलता है बस्ती के माध्यम से जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी ने रिक्त पदों का डाटा लखनऊ एससीईआरटी भेज दिया है।
और ये मैंने आप सभी को पहले भी दिखाया था कि चंदौली के अंदर लगभग पदों की संख्या पंद्रह सौ उनचास है, सिद्धार्थनगर के अंदर तीन हज़ार छः सौ तिरासी पद हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए गोरखपुर के अंदर जो कि मुख्यमंत्री का गढ़ है, वहाँ पे भी दो हज़ार सात सौ बासठ पद खाली हैं। कुल मिलाकर चार जनपदों का आप आंकड़ा निकालेंगे तो आपकी मैथ तो अच्छी होगी। मैं आपको प्राइमरी के बारे में जानकारी दे देता हूँ कि प्राइमरी के अंदर चारों के चारों अगर हम जनपद के पदों को जोड़ दें तो लगभग लगभग दस हज़ार पाँच सौ दस पद आपको देखने के लिए मिलते हैं और ये सिर्फ प्राइमरी के लिए है। याद रहे ये सिर्फ चार जनपद का डाटा है। अभी आप सभी के सामने 71 जनपद और बाकी हैं। अगर दो दो हज़ार पद भी निकलते हैं तब भी यहाँ पे आप सभी के सामने लगभग एक लाख बयालीस हज़ार से ज़्यादा पद हो जाएंगे और दस हज़ार आप सभी के पास आ चुके हैं और उम्मीद है कि इससे ज़्यादा पद खाली रहने, रहने वाले हैं। तो लगातार एक के बाद एक नोटिस जारी किया जाए जिसके अंदर पोस्ट वाइज VACANCY आप सभी के सामने जारी की जा रही, किस जिले के अंदर कितने पद खाली हैं। अब आप सभी को एकजुट होने की आवश्यकता है। 2023 बिना प्राइमरी शिक्षक भर्ती के नहीं होगा, लेकिन अगर आप लोग एकजुट रहे तो 2023 के अंदर जल्द शिक्षक भर्ती का विज्ञापन अवश्य जारी होगा। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT 2022 के बारे में या फिर TGT PGT exam को लेकर। अगर आप भी TGT PGT का इंतजार कर रहे हैं तो मैंने तो आप सभी को पहले भी कई बार जानकारी दी है TGT PGT के बारे में और मैं वही जानकारी आपको देता हूं जो ऑथेंटिक रहती है। अगर आपके मन में सवाल है कि TGT PGT का एग्जाम कब होने वाला है या फिर इसके अलावा पदों की संख्या बढ़ने वाली है कि नहीं, इन दोनों ही सवालों के जवाब आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से मिलेंगे। लेकिन उससे पहले ये इमेजेस आप सभी देख लीजिए, फिर मैं आपको समझाता हूँ। अभ्यर्थियों के माध्यम से लगातार उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सामने धरना प्रदर्शन किया जा रहा है प्रतियोगी छात्र मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान की अगुवाई के अंदर। ऐसे में आप सभी को बताया कि धरना प्रदर्शन को लगभग पंद्रह दिन हो चुके हैं और अभी भी ये जारी है, आगे भी जारी रहेगा। लेकिन इस धरना प्रदर्शन के अंदर दो बातें पूरे तरीके से स्पष्ट हो रही हैं कि सरकार के माध्यम से TGT PGT भर्ती को कराने के लिए या फिर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का दोबारा से गठन करने के लिए, क्योंकि उनके अंदर सदस्यों की कमी चल रही है और लगातार ये मांग उठती हुई दिखाई दी है कि सदस्यों की कमी को पूरा कर दिया जाए। तो इसके बारे में एक बड़ी अपडेट देखने के लिए मिली है, जहां पे चयन बोर्ड के अधिकारियों के माध्यम से छात्रों से वार्ता की गई और उन्होंने सीधे तौर पर अपने जो हाथ हैं वो खड़े कर दिए हैं। छात्रों का कहना है कि जब उनसे आज यहाँ वार्ता देखने के लिए मिली तो उन्होंने कहा कि हम इसके बारे में कुछ भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि TGT PGT के अंदर पदों की संख्या को बढ़ाने के लिए जो मांगे रखी गई छात्रों के माध्यम से वो उनके अधिकार क्षेत्र के अंदर नहीं है, पहला। दूसरा, उन्होंने ये भी बात समझा दी कि TGT PGT के अंदर जो एग्जाम डेट घोषित करने की मांग की जा रही है उसको लेकर उनका कहना है कि हम डेट इसलिए घोषित नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमारे पास सदस्य नहीं है। अगर हम चाहकर डेट घोषित कर भी दें तो उस तारीख में परीक्षा करा पाना संभव नहीं होगा जब तक उनके पास सदस्य नहीं आने वाले हैं। तो ऐसे में आज अधिकारियों के माध्यम से स्पष्ट कर दिया गया है कि TGT PGT को लेकर पदों की संख्या बढ़ाने के लिए या फिर इसके अलावा यहाँ पे परीक्षा करवाने के लिए दोनों ही काम अब उनके बस के नहीं है। जिसके चलते आज की तारीख में चयन बोर्ड के माध्यम से एक बार फिर से स्पष्ट कर दिया गया है कि चाहे वो TGT PGT के अंदर एग्जाम घोषित करने के बारे में हो या फिर पदों की संख्या बढ़ाए जाने के बारे में, अब उनके पास ज़्यादा कुछ राइट बचे नहीं हुए हैं।
अगर सरकार के माध्यम से सदस्य भेज दिए जाएं तो वो परीक्षा करवा सकते हैं, लेकिन अब सरकार के ऊपर उनका कोई दबाव नहीं है। उन्होंने उनका कहना ये है कि सदस्य भेजना ना भेजना वो सरकार के हाथ में है। फाइल काफ़ी लंबे समय से लंबित है और इसी बीच सरकार के माध्यम से नई शिक्षा सेवा आयोग के गठन का प्रक्रिया काफ़ी तेज़ी से शुरू कर दी गई है, जिसके चलते अब लगता नहीं है कि यहाँ से चयन बोर्ड के अंदर कोई सदस्य आने वाले हैं। तो ऐसे में अगर बात की चयन बोर्ड के अधिकारियों की, उन्होंने इस बात को लगभग लगभग स्पष्ट कर दिया है कि उनके एंड से ज़्यादा कुछ उम्मीद करना बेकारी होगा। अगर सरकार कुछ करे तभी कुछ देखने के लिए मिलेगा। अभ्यर्थियों का धरना प्रदर्शन लगातार जारी है, लगातार अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन के अंदर बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन 14-15 दिन से ज़्यादा धरना हो जाने के बावजूद भी अगर चयन बोर्ड कोई कदम नहीं उठा रहा है तो इसका मतलब ये है कि अब कहीं ना कहीं शासन के हाथ में गेम आ चुकी है TGT PGT को लेकर, चाहे वो पदों का मामला हो या परीक्षा के बारे में। फिलहाल ये बात हो जाती है TGT PGT को लेकर। बात कर लेते हैं लेखपाल भर्ती के बारे में। लेखपाल भर्ती को लेकर नई नोटिस जारी की गई है। क्या ये भर्ती रद्द भी हो सकती है, ऐसा भी सवाल मैं आप सभी से पूछ रहा हूँ, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाएगी in the honourable high court judiciary at Allahabad Lucknow bench के अंदर एक याचिका दाखिल की गई है और ये याचिका आप सभी को देखने के लिए मिलती है लेखपाल भर्ती को रद्द करने के संबंध में। लेखपाल भर्ती परीक्षा को रद्द करने के बारे में यहाँ बताया गया है। आयोग की तरफ से सफाई देते हुए जानकारी दी गई है कि जो यहाँ पे पंद्रह हज़ार अभ्यर्थियों की सूची मांगी गई थी उसको लेकर यहाँ से कहीं ना कहीं एसटीएफ की तरफ से सिर्फ जांच के आधार पर माना गया है। अगर कोई अभ्यर्थी इस मामले में संलिप्त पाया जाता है तो उसको यहाँ से तत्काल प्रभाव से भर्तियों से बाहर कर दिया जाएगा और उसके बाद जो भी होगा वो आपको देखने के लिए मिलेगा। तो पंद्रह हज़ार अभ्यर्थियों केवल लिस्ट मांगे जाने से यह साबित नहीं होता कि अभ्यर्थी संदिग्ध है या फिर उन्होंने अनुचित तरीके से परीक्षा दी है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, ऐसा इसके अंदर कहा गया है आयोग के माध्यम से। इसी के संबंध में उन्होंने इस बात को भी साफ कर दिया है कि आयोग की भर्ती पूरे तरीके से निष्पक्ष है। अब है कि नहीं ये तो मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन फिलहाल मामला आप सभी के सामने आ चुका है जिसके अंदर उन्होंने इस बात को स्पष्ट किया है कि जो लिस्ट मांगी गई है वो सिर्फ लिस्ट मांगी गई है, अभी ये साबित नहीं हुआ है कि उन्होंने धांधली या भ्रष्टाचार किया है। अब ऐसे में लेखपाल भर्ती परीक्षा को रद्द करने के संबंध में सुनवाई देखने के लिए मिलेगी और उसके बाद कोई अंतिम फैसला होगा। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP double S C P E T 2022 के बारे में। UP double S C P E T 2022 को लेकर यहाँ पे दो बातें पूरे तरीके से स्पष्ट हो चुकी हैं कि पीईटी का परिणाम आज की तारीख में जारी नहीं हो पाएगा। अधिकारियों की माने तो उनका कहना यह है कि 19 तारीख की देर देर शाम तक इसका परिणाम आ सकता है। अगर 19 को नहीं जारी हुआ तो 20 को हम जारी करवा देंगे, क्योंकि कुछ औपचारिकताएं अभी भी बाकी हैं जिसके चलते ये अब आप सभी के सामने देखने के लिए नहीं मिल पा रहा है। लेकिन आयोग के अधिकारियों का कहना है कि जल्द से जल्द परिणाम घोषित करने की तैयारी की जा रही है। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.